हेलो दोस्तो आज हम इन इस्टील बर्ड्स के ग्राइडिंग ग्लव्स का रिव्यू करेंगे दोस्तो ये बेसिक्ली मेरे दोस्त के हैं पर मैंने रिव्यू के लिए उससे ले लिए हैं तो दोस्तो ग्लव्स दिखने में काफी कूल हैं और इनकी Emanezen पर प्राइज जादा मि कुछ दिन यूज करने के बाद लग भग डेड़ महीने चले होंगे अच्छे से और यह फिर यहां से कटने लग गए काफी hard plastic था यह इस वज़े से जल्दी तूट गए सर्दी से कड़क होकर और इनमें दोस्तों full finger sleeves नहीं आती हाफ finger के आते हैं तो इनमें सर्दी भी लगती तो दोस्तों यह है जो steel birds के जो हमने order किया है इनमें दोस्तों एक कमाल की बात यह है कि इन पे जैसे अपन finger print रखेंगे mobile चला सकते हैं मतलब इसको पहन के finger काम करेगे अपनी और दोस्तों यह अच्छा मतलब यहां से quality है थोड़ी जालिदार है इसमें दोस्तों basically मैं आपक waxing काफी अच्छी दी हुए इस पर मतलब यह rubber का जो यह work है यह अच्छा क्या हुआ है यह नहीं कि कहीं से दागा वगारा निकला हुआ है और steel birds की branding काफी अच्छी दी गई है और दोस्तों यह gloves मुझे काफी comfortable feel हुए यहां से आपन देखेंगे तो यह काफी hard plastic नहीं है यह हलका rubber है और उपर से उसके मतलब थोड़ा सा cloth लगाया गया है जिससे की मतलब यह protect ray और टूटे भी ना जल्दी से और दोस्तों इसकी sleeves काफी अच्छी लगी मुझे मतलब finger की और पीछे से भी यह काफी cool है design इसका काफी अच्छा लगा दोस्तों दोस्तों पहनने के बाद यह कुछ इस तरीके के दिखेंगे इनमें दोस्तों तीन साइज आते हैं M, L और XL दोस्तों तीनों साइज ही काफी सही है cool है और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इसमें चार color option आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी मैं link description में दे दूँगा आप महाँ पर जा दे सकते हो तो दोस्तों अगर आप भी एक मतलब लेना चाहते हो gloves तो मैं आपको suggest करूँगा steel birds के दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो एक like कर देना और ऐसी और informative और unboxing की वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को subscribe कर लो thank you दोस्तों मैं ऐसी bikes और cars की वीडियो लाते रह तों, thank you